अगर हम इसको जो केमिकल्स पे लेके जाएं और जो है इंजेक्शन्स पे लेके जाएं तो इसी का इस वक्त वेट जो है, गोश्त का वेट जो होता वो तकरीबन बाईस मन होता। जी ये हमारा जो है पंजाब का संडा कहलाता है, ये पंजाब की नस्ल है और ये नॉर्मल संडा है। ये देख लें आप, इसकी चार साल इसकी उम्र है और ये दो दांत के ऊपर है और ये ऑर्गेनिक फीड पे जो है वो ऑर्गेनिक राशन पे पला हुआ बच्चा है। और इसका इस वक्त जो है वो मीट वेट तकरीबन पंद्रह से सोलह मन है और इसका लाइफ वेट जो है वो बाईस मन तक इसका है। अगर हम इसको जो है वो केमिकल्स पे लेके जाएं और जो है वो केमी उस पर injection पे लेके जाएं तो इसी का इस वक्त वेट जो है, गोश्त का वेट जो होता वो तकरीबन बाईस मन होता, बाईस से पच्चीस मन होता और इसका अपना लाइफ वेट होता है चालीस मन। जो लाइफ वेट जाता है वो बीस से बाईस मन, चौबीस मन ये चला जाता है, आराम से जाता है। वो ऐसे कि सर देखें, पहली बात वो दो दांत नहीं होगा, ठीक है, वो होगा चार दांत और उसके ऊपर उन्होंने चार साल या तीन साल मेहनत की हुई होगी और उसके ऊपर यही है कि उन्होंने उसको फीड दी हुई होगी और एक्स्ट्रा injection दिए हुए होंगे, दूसरे केमिकल्स आते हैं वो दिए जाते हैं, उसके बाद जो है वो एक्स्ट्रा weight gain करते हैं। देखें, सबसे जो पाकिस्तान में बैंड है लेकिन मिलता है, लोग लगा रहे हैं, बोस्टान है वो आता है, तीन चार कंपनियों का ये आता है। उसके बाद एक जो है वो आपका मीट गिरो जो है वो फीड आती है वो लगती है। इसके अलावा जो है केमिकल्स आते हैं जो इंपोर्ट किए जाते हैं वो लगते हैं। देखिए, जानवर के गोश्त में तब्दीलियाँ ये पैदा होती हैं कि जानवर अपनी खुराक से ज़्यादा खाता है। जब वो ज़्यादा खाता है तो उसके अंदर जो है वो ऑब्ज़र्व करने की ताकत नहीं होती, तो उसके बाद उसका मैदा भी ख़राब हो रहा होता है और उसकी वजह से उसका जो जानवर है वो बादीपन में बहुत आ रहा होता है। ये सर ज़्यादातर जो है वो विलायती जानवरों पे किया जाता है या चोलिस्तानी और जो है आपका या ब्राह्मण पे, इन पे ज़्यादा किया जाता है क्योंकि इस पर अभी रिज़ल्ट बहुत अच्छा देते हैं, क्योंकि ये बहुत जल्दी चर्बी को गेन करते हैं ये जानवर। इसमें जो है आपको तमाम दालों का चूरा भी मिलेगा और इसके अंदर चौकर की भी है, इसके अंदर जो है वो मकई भी है, जो मकई हम लाजमी डलवाते हैं क्योंकि मकई जो है वो प्रोटीन होती है मकई में, इसलिए मकई लाजमी होती है। ये पैलेट फॉर्म में होती है, ये भी यही चीज़ है, इसमें भी तकरीबन यही चीज़ है, लेकिन इसके अंदर शीरा इंक्लूड होता है। शीरा डलने के बाद जो है ये इस फॉर्म में आती है, तो ये भी देना लाजमी होती है। हमें शीरा इनको मीठा इन्हें लाजमी चाहिए होता है, जिसकी वजह से फिर ये weight gain करते हैं। इसी तरह हमारे पास एक पाला होता है, वो जैसे मैंने आपको दिखाई थी वो मिक्स हट्टी थी, ये पाला है। इसके अंदर जो है हमारी तमाम जो है वो आप कह सकते हैं इसमें केमिकल्स भी मिले हुए होते हैं, लेकिन वो केमिकल्स वो नहीं होते, इसमें कैल्शियम मिला हुआ होता है बेसिकली, क्योंकि जानवर को कैल्शियम की बहुत ज़्यादा कमी होती है तो इसमें कैल्शियम लाजमी होता है। कैल्शियम होता है, टॉक्सिन बाइंडर होगा, ये इसके अंदर लाजमी मिला हुआ होगा, ये पाला कहलाता है।